दोस्तों क्यसे हैं आज टाटा मोटस पर अपडेट लेके आया था आज 20 अपरिल 2019 से सटड़े का दीन है टाटा मोटस में पोजिटीव सिग्नल आया है और कहीने कई हमिंग पीजन के पैटरन भी आउरली बेसिस पर बना है तो इस पैटरन से कहीने कई जो फॉल होती है वाप अच्छाल देखने को मिल सकता है और यह अब साइड में आप को जाते वे दीख सकते हैं कि वाल्यम इसने जो बनाय अच्छा बनाया है चार करोड़ चोबिस लाख एक आओ नजा एक तो चार करोड़ का बनाया है और लास्ट पानिंग डेज में आप देखेंगे कंडिनु में हो सकता है कि आपको एक साइट आप रखे इंवस्टर के साथ अगर कोई भी ट्रेडर हो तो आपको इंवस्टर के लिए तो भाई रेकोमेडेशन है यह 400 के आप स्क्रिप्ट मांगे चलिए चला जा तो कोई सप्राइज नहीं पर ट्रेडर के लिए एक स्टॉप्लस रख लेना आपको वह जो उस दिन कर लो था तो तो आप इसमें बने रहा सकते हैं एक सिंपल सौड शुट बस अगर आपको इतना जाना है तो आगे आप बढ़ सकते हैं तो टर्टा मोटर्स में एक अपर चोटी में लिए और आप देखेंगे लास्ट अठारा अपरील को 236 पर ये क्लोजिंग दिया है और 2.49 के साथ परसेंटेज के साथ गयं दिया है जहां अपन हुआ था वह 230 पर क्लोजिंग के नियर एराउंड उसने क्लोजिंग दे दिए इसका लो है 129 है 352 और ये 35 52 की और जाता वाब दिख रहा है अगर सब्सक्राइब देखने की कोशिश करें तो बहुत माइनर डिफ्रेंस है 236.43 कि इसका 236.25 फोड़ा से निगेटिव पॉंड से पर रिकवरी लेते हुए चुकि दिया था इसलिए अच्छा है 57 सेंटिमेंट है एक अच्छी लॉंग 5.81 था वो 4.81 हो गया यह सब क्या दर्साता है कहीं न कहीं इसमें एक बाइंग आ रही है अच्छा है अब आपको आगे दिखाता हूं कि यह देखिए प्रमोंटर्स के होल्डिंग जहां दिसंबर 17 में 5.28 था वहां जून 18 में 4.93 हुआ और सेप्टमबर 18 में 4.81 हो गया जहां एफाई की होल्डिंग 18.79 थी वहां पर 18.29 हो गई प्रमोंटर की होल्डिंग जहां पर 37.27 था 36.37 जून 18 में वहां सेप्टमबर में 37.27 तो जून 18 से सप्टमबर 18 में प्रमोंटर की भी होल्डिंग बढ़ी है प्राइस पेटर्न भी अच्छा दिख रहा है साथ जगवार का प्रावलम हो सकता है आपको रिजॉल्व होते विए दिख रहा हो या न्यूज आएगा आ सकता है तो अगर यह पहला 287 की ओर जाते जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी तो टाटा मोटर्स में चार्ट पर देखेंगे यह अगर पांच मिनट पर दिखाए हूं मैं इसको आपको तो कर दो अब देखेंगे यहां पर यहां पर एक तक यहां पर चालू किया था और फॉर होने के बार और यहां पे कहके उपन ही और इस दोनों केंडल के बीच में ही यहां पे में तीजिंग दिया और अगर मैं इसको पांच मिनट केंडल पर दिखा उगा बहुत अच्छा दिखेगा आपको यह देखे यह जो यहां से फॉल्ल था इसके बाद यहां से यह अप पेटर्न लिया तो पांच मिनट के आवरली बिस्टिस पे या थर्टी मिनट पर आप देखने की कोशिश कीजिए तीनों केस में आपको देखने को मिलेगा यह कहीं न कहीं जो फॉल बोता है इस टॉप किया और अपसाइड लेके जाया जो कि एक कहीं न कहीं हॉमिंग पीजन का पैटर्न होता है इसके एक फॉल के बाद यह उपर लेता है और इस गेंडल पिसके बीच में देना चाहिए टो अगर ऐसा है इसमें इस टॉप लोस भी देता है प्यायए पिलिन यजिली बेसंते का लेना ayam थोड़ा सा दूर आप जाए तो टूटी फाइब का बने रहे और इसका जो एक श्पाइक जह जा करके लो बनाहे था टू थर्टी फोर पॉंट वजीट लो बनाहे है सुरी टू टूटी फट फट्स पाइब तो टू टूटी फट फटू कर लेजैंग और इसमें लंग पोज सोच सकते हैं देख सकते हैं यहां से ऊपर की ओर हो सकता है पाला 252 255 की ओर जाते हुए जाए तो बहुत बड़ा सर्प्राइज नहीं होगा डेली बैसिस पर ऐसे भी आप देखें तो डेली बैसिस पर जो है जब तक यह नहीं तोड़ता है तब तक आपको इसमें बने रहना है और इसको 280, 315, 350, 380 के टार्गेट के लिए आपको ऊपर की ओर बने रहना है लॉंग टर्ण के ट्रेडर अगर है तो 217 पर अपने स्टिक्ट इस्टाप लोस लगा ले जो किसका 200 डेमा है तो 217 पेस का स्टाप लोस के साथ आपको अच्छी ओपर्चुटी यहां दिख रही है मेरे अंदास से इसमें लॉंग टर्ण के लिए बाई ही करना चाहिए शॉट टर्ण के लिए भी है तो आपको 255 के टार्गेट के साथ हो सकता आपको इसमें पोजिशन बनानी चाहिए जो कि आपसाइड है स्ट्रिक्ट स्लॉप सॉट टर्ण में आपको 225.65 का रखना पड़ेगा अधर्वाइस इस्टॉपल स्टिगर्ट हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं सॉट टर्ण के नहीं एक बर चलिए इसको डेरिवेटिव पर देखते हैं टाटा मॉट इसको 235.80 का अठारा पर को ग्लोजीं हुआ 25 अपर जाने को रोखता है तो वहां रेशिस्ट करता है तो रेशिस्टेंस बताता है तो उपर आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि अब 190 से लेकरके 235 अब जो देखेंगे एड़ दा मनी 235 है आप यह ग्लोजीं 235 एड़ी है तो एड़ दा मनी पे भी यहां सा अन्वाइंड पोजिशन हो रही है और पोजिशन कहां की और बना रहे लो पोजिशन आप 2,500 तो अब जो यहाँ रेसिस्टेंस था इनका पहले 37,320 फे अब यह अन्वाइंड हो रहा है और पोजिशन ऊपर की हो रहा है आप जो यह रेसिस्टेंस है दी एक रुपया बच्पन पैसा है और अगर इसके कॉल के डिटेल को जा करके देखें इसका जो लो था एक रुपया पंद पैसा था हाई बनाए इसने दो असी का और एक रुपया बच्पन पैसे पर ग्लोजिंग दिया है आप देखेंगे तो बाइंग में अभी भी 16,90,000 क बाइंग के लिए खड़े हैं सिर्फ सेलर 9,56,000 क्या बाइंग खड़े हैं 250 पे कितने लोग बाइंग करने के लिए सोखड़े हैं और कॉल की और बाइंग कर रहे हैं तो कहीने कहीं इसमें अप ट्रेंड दीखता है चेंज इन ऑप इंटेस बाइस पसेंट है तो यहां से क 11,84,000 को ऊपन इंट्रेस्ट क्रेट हुआ हुआ है उस जिर्फ शॉट किया गया तू थर्टी पे मताब समझे तू थर्टी नीचे इनको लगी नहीं राकी जाएंगे इसलिए मैंने आपको 225 पे स्टॉपलोस लगा तू थर्टी से की स्पाइक भी लेगा तो आप बच जा जैसा बताया मैंने फियर कहां जा सकता है तो लॉंग टर्म को अगर हम इसको देखने की कोशिज करें तो लॉंग टर्म में यह कहीं न कहीं आपको पहला टार्गट टू अव्टी सेवन जो की इसका आपको 227 इसका करेगा उसके बाद 323 जो किसका 150 डेमा है और उसके बाद हो कहीं नगए 351 की और जाता वाज जाएगा और 200-400 ने 1000 पसंट इसकी जाने की गारंटी है अब साइड अब यह ब्रेक था साहिद यह तोड़ देगा और उपर लेकिन 200-400 की कि गारंटी है स्टिक्ट स्टॉप लोस है आपको 217 का स्टॉप लगा लें और बहुत पोजेटीव है इसमें तो 200 का स्टॉप लोस लगा लें अगर वंस अगें 200 करता है तो इसमें थोड़ी सी विखनेस आ सकती है हो सकता है फिर से ही आपने पोजिशन को या हो सकता है 192 225 है तो उसके बीच में रहने की 227 के बीच में नया पोजिशन 192 227 हो सकता है इस रेंज में यह पाले कुछ दिन अपनी को स्टैबलिटी के लिए हो सकता है खड़ा हो जाए फिर नीगे टिप कही भी नहीं है बाइंगे सिर्फ बाइंगे और बाइंगे टाड़ा मोटस पे वीडियो देखने के लिए बुद दन्वाद और मेरी कोई सलाह नहीं आपको कि आप इस पर बाय करें और यह सेल करें पैसा आपको है ध्यान आपको रखना पड़ेगा सबसी जरूरी चीज किया है इसमें आपको पहले खुद अनालिसिस करना चाहिए आपको पोजिटिवि पोजिशन मत बने पेपर ट्रेट करें वाच करें मैंने जो ट्रेंड आपको बता है उसको वाच करें लगता है तो पांच रुपया प्लस मैंस उपर हो जाएगा और क्या होगा तो पकड़ी लेंगे क्योंकि इसको तो जाना है 287 अभी तुरह मिटर में तो 287 में आप गाड़ी तो छूटी नहीं है आज की CMP इसकी 236.25 है अगर इसकी CMP आज 236 है 50 20 यहां से आपको कहन देने वाला है तो गाड़ी को छूटी नहीं आप वाच करके देख ले 2-4 दिन उससे क्या भरक परता है तो वीडियो देखने के के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरा कोई भी पाइंग और सेलिंग रेकोमेडेशन नहीं है इस स्क्रिप्ट के लिए धन्यवाद